So hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Nifty बैंक के ऊपर। नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए मेरे क्या व्यूज़ रहेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशंस में और क्या क्या हो सकता है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और इस चैनल के ऊपर अभी नए आए हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूँगी, मैं इस चैनल पे Nifty और Bank Nifty के ऊपर एनालिसिस वीडियोस अपलोड करती हूँ, सपोर्ट रेजिस्टेंस के वीडियोस अपलोड कर देती हूँ। यहाँ तक कि आपको मेरे चैनल के ऊपर शेयर मार्केट के रिलेटेड सारी अपडेट, सारी न्यूज़ मिलती जाएगी। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। एक और इम्पॉर्टेंट बात वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगी, अगर आप Nifty Bank Nifty के ऑप्शंस के अंदर काम करना चाहते हो और डेली एक फिक्स इनकम अर्न करना चाहते हो और ऑप्शंस के अंदर अपना नॉलेज बढ़ाना चाहते हो प्रैक्टिकल ट्रेडिंग करके, तो ये सब चीज़ें आप कर सकते हो अगर आप मेरा प्रीमियम टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करते हो तो। तो प्रीमियम टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने के लिए आपको करना बस ये है, मंथली जो फीस है वो पे करना है और पेमेंट के बाद आपको पेमेंट का स्क्रीनशॉट इस नंबर के ऊपर भेज देना है, तो आपको ग्रुप में ऐड किया जाएगा। अगर आपको जी पे पॉसिबल नहीं है, यूपीआई पेमेंट पॉसिबल नहीं है, अगर आप एनईएफटी करना चाहते हो तो भी आप मुझे इस नंबर के ऊपर व्हाट्सएप कर सकते हो। यहाँ पर मैं आपको एनईएफटी के लिए सारी डिटेल्स प्रोवाइड कर दूंगी। और अगर आप सिर्फ और सिर्फ एक्सपायरी के दिन काम करना चाहते हो, सिर्फ एक्सपायरी के दिन ट्रेडिंग करना चाहते हो, एक्सपायरी ट्रेडिंग सीखना चाहते हो, तो आप मेरा एक्सपायरी ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसकी फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर एक्सपायरी फीस है। तो अगर आप कल के लिए ज्वाइन करना चाहते हैं तो मॉर्निंग नाइन ए एम से पहले, यानी कि मार्केट ओपनिंग से पहले आप पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट के लिए सेम प्रोसीजर रहेगा, इस क्यूआर कोड को स्कैन करके आपको पेमेंट करना है या फिर इस यूपीआई हैंडल पे पेमेंट कर देना है। और पेमेंट के बाद आपको जो स्क्रीनशॉट है वो इस नंबर के ऊपर सेंड कर देना है। सिर्फ व्हाट्सएप अलाउ है, ये बात का ध्यान रखिएगा। और सिर्फ फिफ्टी मेंबर्स ही अलाउड होंगे, उसमें से four to five already payment आ चुके हैं, तो सिर्फ फोर्टी फाइव सीट्स ही बाकी है। तो जल्दी से पेमेंट कीजिएगा और अपनी सीट जो है वो रिजर्व कर लीजिएगा। और ये जो सारी इन्फॉर्मेशन आप देख रहे हो ये आपको इस पब्लिक Telegram Channel के ऊपर मिल जाएगी, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने प्रोवाइड की हुई है। तो यहाँ पर ज्वाइन करने का आपको एक फ़ायदा है कि जो प्रीमियम ग्रुप के अंदर फर्स्ट ट्रेड रहता है वो मैं यहाँ पर भी प्रोवाइड कर देती हूँ, आप चेक कर सकते हैं।
आज के और पिछले दिन के ट्रेड्स भी, जो फर्स्ट ट्रेड रहता है वो मैं यहाँ पर भी अपडेट कर देती हूँ, तो आप चेक कर सकते हैं। आज का ट्रेड 33,900 सी का था, जिसने कहाँ तक हाई किया है ये आप खुद चेक कर सकते हैं। With in a five minutes 340 तक ये गया था और यहाँ पर आपको 50 से 70 प्लस पॉइंट्स का प्रॉफिट फ्री चैनल के ऊपर हुआ है। तो आप सोच सकते हैं कि आप अगर प्रीमियम चैनल ज्वाइन करते हैं तो आपको डेली कितना प्रॉफिट होगा। और उसके बाद में जो भी ट्रेड्स हुए उसके बारे में भी मैंने यहाँ पर स्क्रीनशॉट्स अपडेट किए हुए हैं, तो ये भी आप चेक कर सकते हैं। साथ में इस चैनल के ऊपर आपको मेंबर्स के प्रॉफिट के स्क्रीनशॉट्स, मेंबर्स के रिव्यूज़ के स्क्रीनशॉट्स मिल जाएंगे, जो कि आपके नॉलेज के लिए है। अगर आपके मन में कोई भी डाउट होगा तो आप मुझे इस नंबर के ऊपर व्हाट्सएप करके पूछ सकते हैं, मैं आपको आंसर कर दूंगी। तो I hope कि आपको समझ में आ चुका है, तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिएगा अगर आपको ऑप्शंस के अंदर बढ़िया प्रॉफिट बनाना है तो। तो अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं Bank Nifty का एनालिसिस। तो निफ्टी बैंक की क्लोजिंग कहाँ पे आई है? 34,324 के पास निफ्टी बैंक आज बंद हुआ है। तो मैंने आपको लेवल्स क्या-क्या दिए थे, तो देखिए इस कैंडल के समय मैंने आपसे क्या कहा था कि अगर निफ्टी बैंक इस लेवल के ऊपर सस्टेन कर लेता है तो एक अच्छी रैली हमें इस जोन की तरफ जाती हुई दिखाई देगी। ऊपर से मैंने इंट्राडे में भी आपको एक लेवल दिया था 33,680 का। अगर ये लेवल इंट्राडे में मैंने जो कहा था, ये लेवल के ऊपर अगर निफ्टी बैंक सस्टेन कर लेता है तो निफ्टी बैंक के लिए अपसाइड के लिए 33,900 एंड 34,000 का टारगेट रहेगा, जो कि कल अचीव हो चुका है। आज की बात करें तो आज निफ्टी बैंक ने 33,876 का लो किया था। तो निफ्टी बैंक ने आज हमें 33,850 का लेवल अच्छे से होल्ड रखता हुआ दिखाई दिया। ओपनिंग कहाँ थी? 33,929 के पास ओपनिंग थी आज की, और वहां से निफ्टी बैंक थोड़ा ही नीचे गया और सपोर्ट से 33,850 के पास एक सपोर्ट था निफ्टी बैंक के लिए और सपोर्ट से एक अच्छी रिकवरी मिलती हुई दिखाई दी और निफ्टी बैंक 34,000 के ऊपर चला गया। और मैंने आपसे ये भी कहा था अगर एक अच्छी बाइंग मिल जाती है निफ्टी बैंक के लिए 34,050 के ऊपर तो निफ्टी बैंक यहाँ से हमें इंट्राडे में भी 34,200 और 34,350 तक जाता हुआ दिखाई देगा। तो first of all Nifty bank 34,200 250 के पास स्टक होता हुआ दिखाई दिया। फिर बहुत टाइम कंसोलिडेशन करने के बाद जाकर 34,350 के पास हमें एक अच्छी रैली निफ्टी बैंक ने दिखाई और जैसे ही 34,350 के रेजिस्टेंस के पास पहुंचा वहां से एक गिरावट आती हुई दिखाई दी और फिर से निफ्टी बैंक 34,200 के पास आता हुआ हमें दिखाई दिया। और फिर लास्ट आवर में एक अच्छी तेजी हमें देखने को मिली टुवर्ड्स 34,388 जो कि इंट्राडे हाई था।
अभी अगर बात करें तो 34,300 के ऊपर की क्लोजिंग मिली है और एक स्ट्रॉन्ग कैंडल डेली चार्ट के ऊपर फॉर्म हुई है। तो अभी अगर देखें तो Nifty बैंक अपने इंपॉर्टेंट जोन में पहुंच चुका है और इस जोन में Nifty बैंक के साथ कुछ भी हो सकता है। फिर से Nifty बैंक हमें 33,000 तक गिरावट भी दिखा सकता है या फिर Nifty बैंक हमें यहाँ से एक से दो सेशंस के अंदर 35,000 के ऊपर भी जाता हुआ दिखाई देगा। अभी अगर इंपॉर्टेंट सपोर्ट की बात करें तो Nifty बैंक के लिए 34,050 के पास इंपॉर्टेंट सपोर्ट बना हुआ है और अगर इंट्राडे में Nifty बैंक इस लेवल को होल्ड रखता है तो Nifty बैंक हमें अपने नेक्स्ट रेजिस्टेंस की तरफ जो कि है 34,500 एंड 700 की तरफ यहाँ पर जाता हुआ दिखाई दे सकता है और 34,500 और 700 के ऊपर एक सस्टेनेबल मूव देने के बाद अगर Nifty बैंक इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग दे देता है तो यहाँ से 35,000 एंड 35,350 तक की रैली हम लोग जल्द ही Nifty बैंक के अंदर देख सकते हैं। ऑप्शन चेन डेटा के ऊपर क्या दिख रहा है तो देखिए कॉल साइड में सबसे ज्यादा जो ओपन इंटरेस्ट बना हुआ हमें दिख रहा है वो दिख रहा है 92,000 का और 91,000 का, जो कि है 35,000 एंड 34,500 के ऊपर। ऊपर के साइड में अगर देखें तो उतनी हमें एडिंग यहाँ पर नहीं दिख रही। पिछले कुछ सेशन से हमें ऊपर के साइड में एडिंग दिख रही थी और मैंने ये भी कहा था कि एक अच्छी बात रहेगी Nifty बैंक के लिए क्योंकि मार्केट के अंदर लोग बुलिश चल रहे हैं और यहाँ से एक तेजी हम लोग देख सकते हैं। अभी अगर कॉल साइड में देखें तो कॉल राइटिंग हुई है 18,000 की, दो लेवल्स के ऊपर 34,700 के ऊपर और 35,100 के ऊपर। तो जैसे मैंने आपसे अभी कहा अगर ये 34,500 और 700 जोन क्लियर हो जाता है तो Nifty बैंक हमें इजीली 35,000 के ऊपर जाता हुआ दिखाई देगा। सपोर्ट की बात करें तो देखिए सपोर्ट बढ़िया बनता हुआ दिख रहा है। 1,26,000 का ओपन इंटरेस्ट है 34,000 के ऊपर, सेकेंड ओपन इंटरेस्ट है हाईएस्ट 33,000 के ऊपर। और पुट राइटिंग देखिए कितनी बढ़िया पुट राइटिंग यहाँ पर हमें देखने को मिली है। तो एक अच्छा बेस बनता हुआ दिख रहा है डाउन साइड के लिए, तो ये एक अच्छी बात रहेगी Nifty बैंक के लिए। अगर एक अच्छा बेस बन जाता है तो Nifty बैंक अपसाइड के लिए डेफिनेटली हमें जल्द से जल्द जाता हुआ दिखाई देगा। तो अभी यहाँ से इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बात करें तो देखिए फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा 34,210 का लेवल। अगर ये लेवल के नीचे Nifty बैंक फिसल जाता है तो यहाँ से Nifty बैंक हमें 34,050 एंड 33,850 तक गिरता हुआ दिखाई देगा। फिर डाउन साइड के लिए ये सपोर्ट का काम करेंगे। अपसाइड की बात करें तो अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस 34,510 का लेवल रहेगा।
अगर इस लेवल के ऊपर Nifty बैंक सस्टेन कर लेता है तो यहाँ से एक अच्छी रैली हमें 34,750 तक जाती हुई दिखाई देगी। और अगर रेजिस्टेंस की बात करें तो यही दो लेवल्स के ऊपर एक स्टिफ रेजिस्टेंस है जहां से गिरावट के भी चांसेस है। अगर ये दो रेजिस्टेंस Nifty बैंक सक्सेसफुली पार कर लेता है तो Nifty बैंक हमें 35,000 के तरफ अपनी नेक्स्ट रैली दिखाता हुआ दिखाई देगा। सो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स है Nifty बैंक के लिए, तो अपने चार्ट के ऊपर जरूर मार्क कीजिएगा। सो, अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक जरूर कर देना, वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूजफुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.